अब जो सिंग सिद्धु वलों पंजाब कैबिनेट चोंशी लाध कैबिनेट मंतरी ब्रह महिंद्रा वलों अपड़िकरे 技हit किती गई सिद्धुदी नराजगी ते बोल देया महिंदरा ने क्या के सिद्धुनुव स्नीफा पे जंदी बजाए खुद कैप्टेन साब नडगाल करनी चाहिए दी सी सिद्धुनुदी नराजगी तो कोई ऐसी बात ने चीब मिनिस्टर साब ने अपना प्रेगेटिव यूज करके उनका प्रोडम को बड़ा अच्छा पोर्ट्फोलियो दिया गया तो मैं भी चाहता था कि वो जोइन करें तो मुझे यह हमें यह मालूम नहीं था कि उन्होंने दस छे को दस जून का स्टीफ़ा दिया हुए वही रहुल जी को उसका भार बात नहीं आई थी कि उन्होंने स्टीफ़ा से दिया हुए पर जो रहुल जी को स्टीफ़ा दिया हुए वो ठीक है उन्होंने कॉंगर्स प्रेजिदेंट को भेजा अपना रोश जार किया पर ज बात कहतें कि जी मैं कमफर्टेबल नहीं या जो भी कहना चाहते वह तो मैं आपको तीफ़ा दे रहा हूं क्यूंकि कौन्स्टिचुशनली चीम मिनिस्टर साथ को जीए ना कि गुर्णर को या कहीं और तो जो अगर रहुल जी को दिया उन्होंने रहुल जी ने आगि ये पा पर उनको बात किसी से तो करने चाहिए थी. अब कहां क्या बात किया बनी नोस कहां थे दिखिए तो उन्हीं की सोचे मैं तो आज भी कहूंगा कि अभी भी इशू सेटल रज़ता करें अस्रीवा भेजने की बजाए ट्वीटर पर ट्वीट करने की बजाए उनको सीम साथ के पास जाना चाहिए था बढ़े हैं उनके पि पिदस माना हैं आपको भी मालू होगा इस वारे में जब ये समझते हैं कि मेरे पिदस माना हैं तो रेजिनिशन लेगी ही चले जाते हैं अपना रोज दिखाते हैं शायद देखो ये कैबिनेट चेंजिस पोर्टफोलियो उसकी आती रहती है तो शायद उनको नई उसमें बढ़ा दिया जाता है उनका पॉर्टफोलियो पर ये अगर महसूस करें कि जी चीम मिनिस्टर साथ मुझे वापस ही वही पॉर्टफोलियो दें तो ये तरह थोड़ा संबख नहीं होता क्योंकि इससे चीम मिनिस्टर की जो अथारिटी है वो एरोड होती है देखो उनको ये तब उनकी सोचा जी क्यों ट्विटर पे दे रहे हैं मेरा मेरे तो ये मानना है कि उनको आप मिलके बात करनी चाहिए थी मुझसे बात कर लेते कि अंकल मेरे को ये मन में मेरे समस्या है मेरे मेरा समस्या का हल करो गौर तलबे के नवजोस सिद्धू ने राहुल गांदी नुँ दास जूनु अस्तीफे दी पेजी चिठी बारे खुला साकरन्तों बाद हुण अपना स्तीफा सीम कैप्टर नुवी पेज देता है जिस्तों बाद ही हुण सिद्धू दास स्यासी पो वेखता है होवेगा